हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मारवाड़ की प्रसिद्ध ताज़ा सांगरी की बहुत ही स्वादिष्ट और मज़ेदार सब्जी की रेसिपी, जो दिखने में कुछ इस तरह की होती है। और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसे किस तरह से आसानी से काटा जाए और फिर घर के ही कुछ बेसिक मसालों के साथ में इस सब्जी को मज़ेदार और स्वादिष्ट कैसे बनाएं, जिसे आप एक बार बनाकर खाएं तो बार-बार इसे बनाने का आपका मन करे। तो फिर बिना देर किए चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। सांगरी की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम ताज़ा सांगरी ली है। ये सांगरी गर्मियों के सीज़न में राजस्थान में मिल जाती है और ये दिखने में कुछ इस तरह की होती है। इसमें मोटी और पतली दोनों मिक्स होती है। आप चाहें तो दोनों एक साथ बना सकते हैं, लेकिन हमने क्या किया है, इस तरह की पतली पतली सांगरी को छांट लिया और उन्हें अलग रख लिया। इन्हें हम बाद में हल्का उबाल कर सुखा देंगे ताकि जब सांगरी का सीज़न नहीं होगा तो हम इस सब्ज़ी का लुत्फ़ उठा सकें। तो इस तरह की पतली सांगरियाँ हमने छांट कर सुखाने के लिए अलग कर दी है। अब जो बची हुई मोटी सांगरी हमने अलग करी थी उसे हम अच्छी तरह से साफ़ कर कर धो लेंगे। इनके ऊपर जो डंठल होता है उसे हमने हटा लिया है और सांगरी को अच्छी तरह से धो लिया है। आप चाहें तो मोटी और पतली दोनों मिक्स सांगरी की सब्जी भी बना सकते हैं। और अब हमने मुट्ठी भर के सांगरी उठाई और चाकू की हेल्प से इस तरह से इकट्ठा ही बारीक बारीक काट लेंगे ताकि हमें कटिंग करने में ज़्यादा टाइम ना लगे। ये देखिए, आपको बची हुई सांगरी के भी इसी तरह से छोटे-छोटे पीसेस कर लेने हैं। पहले जो तरीका सांगरी काटने का बताया था, आप उस तरह से नहीं काटना चाहें तो आप इस तरह से भी काट लें जैसे हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं। कुछ इस तरह से 8-10 सांगरियों को इकट्ठा कर लें और इवनली उनको इस तरह से पकड़ लें। और फिर आप क्या करें, एक बंच बना लें और फिर उसके बारीक बारीक टुकड़े काट लें। इससे होगा ये कि सांगरी के टुकड़े इवन कटेंगे। पहले वाले तरीके में तो कोई सांगरी के टुकड़े छोटे या बड़े भी रह जाते थे, लेकिन इस तरह से आप काटेंगे तो सारे टुकड़े इवन मिलेंगे आपको। ये देखिए, सांगरी को हमने इस तरह से कुछ काट लिया है। यह राजस्थान में बहुत ही अधिक पाई जाती है और इंग्लिश में इसे डेजर्ट बीन्स बोलते हैं। और इसके अंदर भरपूर मात्रा में जिंक, आयरन, फास्फोरस, प्रोटीन और फाइबर भी पाया जाता है। यह हेल्थ के लिए बहुत ही अधिक बेनिफिशियल होती है। अब इस कटी हुई सांगरी को भी एक बार अच्छी तरह से धो लेते हैं और फिर इसकी सब्जी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सांगरी को बॉईल करेंगे। उसके लिए हमने एक बोल में पानी गर्म होने के लिए रखा है और जब पानी बॉईल हो जाएगा तो कटी हुई सांगरी इसमें डालकर हम इन्हें बॉईल कर लेंगे।
सांगरी को हमें तब तक बॉईल करना है जब तक कि यह पक न जाए, और जब ये पक जाएगी तो इसे जब हम चेक करेंगे तो कुछ इस तरह की ये लगेगी। जब हम सांगरी को इस तरह से दबा कर देखेंगे तो ये अच्छी तरह से मैश हो जाएगी। इसका मतलब सांगरी पक गई है। और अब हम अपने गैस बर्नर को ऑफ कर देते हैं। उबली हुई सांगरी को हमने इस तरह से छान कर छलनी में डाल दिया है और इसे फ्राई करना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने पैन में तीन टेबलस्पून ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा उसके अंदर हम आधा टीस्पून ज़ीरा डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसके अंदर चौथाई चम्मच हींग भी मिला लेंगे। जैसे ही जीरा हल्का भुन जाएगा उसके अंदर हम चार बड़े कटे हुए प्याज मिला लेंगे। यहाँ पर हमने सांगरी जो काट कर रखी थी वो हमारी लगभग 300 ग्राम के आसपास है, तो प्याज भी हमने यहाँ पर 250 ग्राम या 300 ग्राम के आसपास ले लिए हैं, तभी सांगरी की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब प्याज को हम हल्का सा भून लेते हैं। ये देखिए, प्याज को 2-3 मिनट भून लेने के बाद में कुछ इस तरह का हमें रख लेना है। प्याज को हमें ज़्यादा भी नहीं भूनना है, बस थोड़ी सी देर के लिए इन्हें भूनना है। और इस तरह का ये जब दिखाई दे तो फिर इसके अंदर हम उबली हुई सांगरी मिला लेंगे। अब यहाँ पर प्याज भूनने के बाद में आप चाहें तो इस तरह से उबली हुई सांगरी अभी मिला लें और मसाले बाद में मिलाएं। और अगर आप चाहें तो दही के अंदर मसाले मिलाकर पहले प्याज के साथ उन मसालों को भून लें और उसके बाद उबली हुई सांगरी डालें। आप दोनों ही तरीक़ों से सब्ज़ी बना सकते हैं और यकीन मानिए दोनों ही तरीक़ों से सब्ज़ी इतनी टेस्टी लगेगी कि आप बार-बार इसे बनाकर खाएंगे। अब देखिए, हमने सांगरी को प्याज के साथ में 1-2 मिनट के लिए इस तरह से भून लिया है। तकरीबन सांगरी को 2-3 मिनट तक भून लेने के बाद इसके अंदर हमने आधा टीस्पून नमक मिला लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा डाल सकते हैं। इसके साथ ही हमने यहाँ पर चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर शामिल कर लिया और फिर इसके अंदर हम लाल मिर्च भी मिला लेते हैं। लाल मिर्च हमने यहाँ पर 2 टीस्पून मिलाई है और 1 चम्मच भर के धनिया पाउडर भी इसके अंदर मिला लिया है। और अब इन सभी मसालों को सांगरी के साथ अच्छी तरह से मिलाकर बहुत ही अच्छी तरह से भून लेंगे। हमें यहाँ पर सांगरी को 3-4 मिनट तक अच्छी तरह से भून लेना है।
मसालों के साथ सांगरी को बहुत ही अच्छी तरह से दो तीन मिनट तक भून लेंगे और आप चाहें तो सांगरी को इसी तरह से आप रख सकते हैं और चाहें तो इसके अंदर आप दही भी मिला सकते हैं। हमने यहाँ पर दही वाली सांगरी बनाई है। गैस बर्नर ऑफ कर लेने के बाद हमने सांगरी में तकरीबन 200 ग्राम फिटा हुआ दही डाला है, लेकिन आप ध्यान रखें कि आप गर्मा गर्म सांगरी में दही ना डालें, नहीं तो दही फट जाएगा। हमने क्या किया, सांगरी को थोड़ा ठंडा होने दिया और उसके बाद में फिटा हुआ दही इसमें मिला लिया। दही आप अपनी पसंद के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। जिस तरह का लिक्विड आप सब्जी को रखना चाहें उस हिसाब से आप दही मिला लें। अगर आप इसमें दही मिलाना नहीं चाहते तो आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए कितनी स्वादिष्ट और मज़ेदार ताज़ा दही वाली सांगरी की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। और अब जाने से पहले वीडियो को ढेर सारा शेयर कर दें, लाइक कर दें और इसी तरह की मज़ेदार रेसिपी जानने के लिए हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें।